नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू। झारखंड के मान्यता प्राप्त बीएड कॉलेजों में शैक्षणिक सत्र 2020-22 के लिए वर्ष 2021 में नामांकन लेने वाले छात्र छात्राओं की छात्रवृत्ति के लिए e Kalyan पोर्टल 2 अगस्त से दोबारा खुलेगा। बता दें, राज्य सरकार ने छात्रों की मांग को स्वीकार करते हुए पोर्टल खोलने की अनुमति दे दी है। छात्र छात्राएं 2 अगस्त से छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। मौसम विभाग ने 29 जुलाई को राज्य में कहीं-कहीं अति भारी बारिश की चेतावनी दी है। इसको लेकर मौसम विभाग ने रेड अलर्ट जारी किया है। साथ ही राज्य सरकार को तैयारी करने का निर्देश दिया है। मौसम विभाग के वरीय वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव बना हुआ है। इसके साइक्लोनिक सर्कुलेशन में बदलने की उम्मीद है। पश्चिम बंगाल, बिहार और झारखंड में इसका व्यापक असर रहेगा। बता दें, उनतीस जुलाई को उत्तरी, दक्षिणी पूर्वी तथा मध्य भाग में भारी से भारी बारिश होने की संभावना है। इकतीस जुलाई तक जारी होगा मैट्रिक और इंटर का रिजल्ट। मैट्रिक व इंटरमीडिएट परीक्षा 2021 का रिजल्ट इकतीस जुलाई तक जारी कर दिया जाएगा। रिजल्ट प्रकाशन की तैयारी अंतिम चरण में है। जैक सूत्रों से प्राप्त जानकारी के अनुसार पहले मैट्रिक व फिर इंटरमीडिएट का रिजल्ट जारी किया जाएगा। इंटरमीडिएट में तीनों संकाय साइंस, आर्ट्स व कॉमर्स का रिजल्ट इस वर्ष एक साथ जारी होगा। वहीं मैट्रिक व इंटरमीडिएट मिलाकर लगभग आठ लाख परीक्षार्थी हैं। बता दें, कोविड नाइन्टीन के कारण इस वर्ष परीक्षा नहीं ली गई है। रिजल्ट कक्षा नौवीं व ग्यारहवीं के प्राप्तांक एवं आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर जारी किया जा रहा है। झारखंड के मनरेगा मजदूरों को मिलेगा अनुग्रह अनुदान। मनरेगा आयुक्त राजेश्वरी बी ने कहा है कि वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए अनुग्रह अनुदान हेतु राज्य कोष से कुल 10 करोड़ रुपए का बजटीय प्रावधान किया गया है। उन्होंने सारे जिलों को पत्र लिखकर प्रावधान के तहत अनुदान देने को कहा है। उन्होंने कहा है कि अधिकतम पैंसठ वर्ष तक के जिन मजदूरों ने किसी वित्तीय वर्ष में कम से कम पंद्रह दिनों तक मनरेगा में काम किया है, उनका उस वित्तीय वर्ष तथा अगले वित्तीय वर्ष में मृत्यु अथवा दुर्घटना में मृत्यु अथवा अप्राकृतिक मृत्यु तथा अंग भंग हो जाता है तो उनके वैध उत्तराधिकारी या दुर्घटना से पीड़ित श्रमिकों को अनुग्रह अनुदान की राशि भुगतान किया जाएगा। झारखंड के निजी कंपनियों में कितने स्थानीय लोग हैं, सर्वे करें। विधानसभा की प्रवर समिति ने सुझाव दिया है कि राज्य में निजी कंपनियों में कार्यरत स्थानीय लोगों की भागीदारी तय करने के लिए पहले सर्वे कराया जाए। सरकार यह पता करे कि राज्य की निजी कंपनियों में स्थानीय लोगों की कितनी भागीदारी है और कंपनियों में विभिन्न पदों पर झारखंड के कितने लोग काम कर रहे हैं, जिससे निजी कंपनियों में स्थानीय लोगों को पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण देने का प्रावधान संभव हो पाएगा।
झारखंड के पाँच जिलों में सबसे अधिक गरीबी। झारखंड के पाँच जिलों में सर्वाधिक गरीबी है। इनमें चतरा, दुमका, साहेबगंज, पश्चिमी सिंहभूम और पाकुड़ शामिल हैं। राज्य में सबसे कम गरीबी पूर्वी सिंहभूम में है। इस मामले में रांची दूसरे नंबर पर है। राज्य के विभिन्न जिलों में गरीबी की स्थिति का आकलन करने के बाद नीति आयोग ने रिपोर्ट तैयार की है, जिसमें इसका उल्लेख किया गया है। वहीं आयोग ने देश के सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे ज़्यादा गरीबी झारखंड और बिहार में होने का उल्लेख किया है। महँगाई के खिलाफ कांग्रेस ने दिया धरना। कांग्रेस नेताओं और कार्यकर्ताओं ने बुधवार को पेट्रोल, डीजल एवं रसोई गैस की कीमतों में वृद्धि के खिलाफ पूर्व घोषित कार्यक्रम के अनुसार रांची के morabadi maidan में बापू की प्रतिमा के समक्ष एक दिवसीय धरना दिया। इस दौरान प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा कि केंद्र की मोदी सरकार ने बड़े व्यापारियों घरानों की दलाली कर आम आवाम को कंगाल करने का काम किया है। देश की अर्थव्यवस्था और महँगाई के हाल से जनता त्रस्त हो गई है। झारखंड में ई पास का नियम बदला। झारखंड में लॉकडाउन के दौरान लागू ई पास का नियम बदल गया है। बता दें, राज्य में कोरोना संक्रमण के कम होते मामलों के साथ सरकार ने अनलॉक के तहत छूट दी है। इसी के तहत ई पास के नियम भी बदल गए हैं। अब राज्य में एक जिले के अंदर आने जाने के लिए और एक जिले से दूसरे जिले में आवागमन के लिए ई पास की जरूरत नहीं है। हालाँकि राज्य से बाहर जाने के लिए और दूसरे राज्यों से झारखंड आने के लिए ई पास जरूरी है। झारखंड में मंत्रियों के विभागों का नए सिरे से बंटवारा, जगरनाथ महतो को शिक्षा विभाग। झारखंड सरकार में मंत्रियों के विभागों का नए सिरे से बंटवारा किया गया। बता दें, इसकी अधिसूचना जारी की गई है। अस्वस्थ होने के कारण इलाज कराने गए जगरनाथ महतो की वापसी के बाद एक बार फिर उन्हें स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग तथा उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग की जिम्मेदारी दी गई है। नए बनाए गए मंत्री हफीजुल हसन अंसारी को अल्पसंख्यक कल्याण, पर्यटन, कला संस्कृति, खेलकूद एवं युवा कार्य विभाग की जिम्मेदारी दी गई है। उनके विभाग के दायित्व में निबंधन भी जोड़ा गया है। झारखंड में 27 नए केस मिले हैं, जो रांची से चार, पूर्वी सिंहभूम से एक, हजारीबाग से एक, बोकारो से छः, धनबाद से दो, रामगढ़ से एक, कोडरमा से दो, देवघर से तीन, गिरिडीह से एक, लातेहार से एक, खूंटी से एक, लोहरदगा से एक, गोड्डा से एक, साहिबगंज से दो मिले हैं। झारखंड में छत्तीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। वहीं झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या दो सौ सैंतीस है। भारत में तैंतालीस हज़ार एक सौ उनसठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख संतानवे हज़ार तीन सौ तीस है।